आज हम बनाएँगे लहसुन लाल मिर्च की ऐसी झन्नाटेदार चटनी कि जो भी खाएगा वो दीवाना हो जाएगा और दो रोटी एक्स्ट्रा ही खाएगा, इतनी टेस्टी है ये चटनी। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये लाल मिर्चें ली हैं। ये कश्मीरी लाल मिर्च है जो कि तीखी कम होती है। साथ में हम कुछ नॉर्मल मिर्च भी ले लेंगे जिससे कि थोड़ा तीखापन भी आएगा, जिसके लिए हमने ये लाल मिर्चें ली हैं। और मिर्चों के जो डंठल हैं वो हमें निकाल देने हैं। तो ये देखिए, इनके डंठल हमने हटा दिए हैं। एक बोल में हमने पानी गर्म होने के लिए रखा है। जैसे ही पानी में उबाल आ जाता है, ये जो दोनों तरीके की मिर्चें हमने ली हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से इनको थोड़ा सा दबा देते हैं स्पून से और फिर हम इसे लगभग 10 मिनट के लिए इसे पकने देंगे, जब तक कि हमारी जो मिर्चें हैं वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती हैं। तो जब तक हमारी मिर्चें सॉफ्ट हो रही हैं, यहाँ पर हमने लिया है लगभग 25 से 30 लहसुन की कलियाँ, जिनको छील करके इस तरह से हमें कूट लेना है। ये देखिए, बढ़िया से दरदरा सा आपको कूट लेना है। यहाँ पर हमने इसे भी कूट कर रेडी कर लिया है और इधर हमारी जो मिर्चें हैं वो आप देख पा रहे होंगे कि वो काफ़ी हद तक अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो खुले में थोड़ी देर पका देना है जिससे कि इसका जो पानी है वो भी रिड्यूस हो जाए। तो अब हम क्या करेंगे, मिर्चों को एक ग्राइंडिंग जार में निकाल लेंगे, लेकिन ध्यान रखें जब थोड़ा ठंडा हो जाए इसके बाद ही इसे पीसना है। थोड़ा सा पानी जो बचा था वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसी से हम इसे बढ़िया से पीस लेंगे। तो यहाँ पर आपको एकदम महीन पीसने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा दरदरा ही रखेंगे। तो थोड़ा सा पानी डाल करके मैंने इसे अगेन फिर से ग्राइंड कर लिया है और अब हमारी जो मिर्चें हैं वो अच्छे से पिस चुकी हैं। टेक्सचर आप देख पा रहे होंगे, कलर तो बहुत ही शानदार आने वाला है। एक पैन में हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल गर्म हो जाएगा, एक चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच हींग ऐड करेंगे। अब हमने जो लहसुन कूट के रखा है वो इसमें डाल देंगे और इसको हमें अच्छे से भून लेना है। ये देखिए, मीडियम हाई फ्लेम में हम इसे लगभग एक मिनट तक के लिए भून लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया से लहसुन भुन रहा है और इस टाइम बहुत अच्छी खुशबू भी आती है। जैसे ही लहसुन हल्का सुनहरा हो जाएगा, हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी ये मिर्चों का पेस्ट जो हमने रेडी किया है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें हमें यहाँ पर लहसुन को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है कि जब तक वो लाल ना हो जाए। हल्का भुन जाएगा तुरंत ही हम मिर्चों का पेस्ट ऐड कर देंगे और दोनों चीज़ों को साथ में ही भूनेंगे। अब इसी में हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक।
साथ में डालेंगे हम एक छोटा चम्मच ऑरिगेनो, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। अब इसमें जाएगा अमचूर पाउडर, तो एक बड़ा चम्मच भर के हमने इसमें अमचूर पाउडर डाल दिया है। खटास के लिए हम यहाँ पर अमचूर पाउडर का इस्तेमाल करेंगे, आप चाहें तो इमली के पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बस इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स इस चटनी में नहीं जाते हैं, बट चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है। भाई जब से मैंने ये चटनी बनाई है मेरी तो फेवरेट हो गई है। ये देखिए, इसे अच्छे से भून लीजिए, कम से कम चार से पाँच मिनट तक इसी तरीके से धीमी आंच में इसे भुनने देना है। और फिर हमारी ये जो चटनी है वो बन के तैयार है। इसे अच्छे से ठंडा हो जाने दें। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो चटनी है वो ज़्यादा लंबे समय तक स्टोर करना है तो फिर आप इसमें दो चम्मच विनेगर भी डाल सकते हैं। ये हम मार्केट से जो चिली गार्लिक चटनी लाते हैं वो मार्केट वाली है और ये हमारी होममेड चिली गार्लिक चटनी बनके तैयार है। इसे आप फ्रिज में रख करके पंद्रह से बीस दिन तक खा सकते हैं और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। आप दो रोटी एक्स्ट्रा ही खाओगे, ट्राई ज़रूर कीजिएगा।